मूवी के श्रुवारत में हम देखते हैं कि एक ग्रूप में कुछ फ्रेंड्स आपस में बाते कर रहे होते हैं एक लड़की जिसका नम अथीन होता है वो अपने फ्रेंड्स को बता दी कि हंट की डेट करीब आ रही है और लोगों को मानने से अच्छा आडिया और कुछ भी होता है और साथ में वो कन्फ्यूज भी होता है कि तवियत खराब हो रही थी इसलिए इनमें से एक जो डॉक्टर होता है वो इसके पास आकर उसे रिलक्स करने के लिए कहता है और जमीन पर लेटा देता है इसके बाद वह एक पैन मांगता है और इस आदमी के गले में मार देती है जिससे यहीं ऑन्दा स्पोर्ट ही मर जाता है इसके बाद अधीना अपने सेंडल से उसकी आँख निकालकर फेक देती है इस सब के बाद सीन सिफ्ट होता है और हमें एक लड़की को देखती है और वह देखती है और उसके मूँ को किसी चीज़ से बांधा गया है उस लड़की के अलावे यहां पर और भी बहुत से लोग थे जिने कैदी बना कर यहां पर लाया गया था अब यह सबी एक खुले वैदान में पहुंचते हैं जिसके बीचों बीच एक लकडी का बड़ा सा बॉक्स रखा था इनमें से एक आदमी उस लकडी के बॉक्स के प करने लगता है और इस फायरिंग में सबसे पहले वो लड़की ही मरती है लेकिन इन पर यह मूवी के आखर में पता चल जाएगा एक और यहां से भागने की कोशिश करती है जो कि एक गट्टे में गिर जाती है एक आदमी उस लड़की की हेल्प के लिए जाता है और वो दे में गिर जाती है तब यह दूसरा आदमी उस लड़की की हेल्प करने की लिए आता है लेकिन अब उसकी बोड़ी का आदा हिससा ब्लास्ट हो चुका था और आदा गट्टे में पड़ा था लड़की उस आदमी से अपने आपको सूट करने बोलती है पर यह आदमी उसे सू इसके बाद यह आदमी बापस पीछे की और भागता है तकि वह उन लोगों को मार सके जो उस पर अटैक कर रहे थे लेकिन वह कुछ भी नहीं कर पाता और तीरों से भूना जाता है इसके बाद वह नीची कर जाता है तब ही कोई उसके पास दो ग्रेनेट फैक्ट आए और फट कर मारा जाता है इधर ये तीनों सरवाइवार एक शौप में जाते हैं जहां पर वह एक आदमी और एक और से मिलते हैं वह दोनों हस्बेंट वाइफ थे अभी लोग इनसे इस जगह की लोकी सिन पूस्ते तो यह बताते हैं कि हमार कांस नाम के स्टेट में हैं यह सुन हैं कर यहां पर जहरेली गेस फोड़ देती हैं और इनमें से एक को शूट करके मार डालते हैं अब इससे हम समझ पाते हैं कि दोनों किसी प्लाम का हिस्सा है इसके बाद हम देखते कि यह स्टोर को क्लीन करने लगते हैं और डैड़ वोड इसको चुपा देते हैं अब यह इस लड़की का नाम क्रिस्टल होता है जो इसे पूस्तिया है कि वो किस जगह पर है इस पर जवाब देते हैं कि हम अरकानजास में हैं इसके बाद क्रेश्टल सौब से सिग्रेट खरीती है लेकिन जब उसे चेंज मिलता है तो उसे उन सौब कीपर्स पर डाउट होने लग असल में वो किसी और ही जगह पर है इसको उसे खुद भी नहीं परता तभी उसे पता चलता है कि इस ट्रक में ही कुछ वायर्स है जो कि एक बॉम्ब से कनेक्टेड है तभी वहाँ पर एक और आदमी आता है जिसका नाम गैरी होता है और क्रिस्टल उसे चुपकर देख रह करते हैं तभी इन्हें का पता चलता है जिसके बाद यह दोनों उसमें चड़ जाते हैं पर और भी लोग मिलते हैं जो कि रिफ्यूजी थे गैरी क्रिस्टल को बताता है कि यह लोग सिर्फ उन्हें गुम्रह करने के लिए हैं और यह भी उन लोगों के साथ मिले हुए हैं तभी कुछ दूरी बर जाकर उस्ट्रेन को कुछ सोल्जर्स रोग लेते हैं और सब लोगों को बाहर निकालते हैं गैरी उन सोल्जर्स को बताता है कि यह सब रिफ्यूजी फेक हैं लेकन उसकी बात पर कोई धिहान नहीं देता और वहाँ दे चले जाते हैं तब माइक ना लावाबा की सारे रिफ्यूजी असली हैं और वह सोल्जर्स भी असली हैं इस बात पर गैरी बहुत गुस्सा आजाता है और उस पर जपट पड़ता है इसके बाद कुछ बॉंब उसके पास से गिरते हैं और इनमें से एक बॉंब माइक की पैंट के अंदर डाल देता है इ यहां पर एक आदमी आकर उन दोनों को अपने साथ ले जाने लगता है यह आदमी इनसे कहने लगता है कि कोई ना कोई तो वजह होगी जिस वरसे तुम्हीं प्रिजनर बनाया गया हो इस बास से क्रीश्टल को इस पर सख होता है इसके बाद उसे लात मार कर कार से बाहर गि हैं लेकिन जब उसकी कारगेटिकी खोलते हैं तब उन्हें वहां पर गैरी की डैट बोड़ी मिलती है जिसे देख वह समझ जाती है कि यह उन्हीं हंटर की टीम से मिला हुआ है और अगर यह लोग इसे ना मारते तो यह इन्हें मार देता है अब डॉन क्रिश्टल को बतात और दोस्तों सुरुआत में जो गोलिया प्रिजनर्स पर बरसाई जा रही थी वो यह लोग ही चला रही थे डॉन और क्रिश्टल भी वहां पर पहुंच जाते हैं और डॉन को वह सूर मिल जाता है वो हंटर्स को डिस्ट्रक्ट करने के लिए सूर को वहां पर फेक देते है जिसके बाद क्रिश्टल अंदर आती है और वो एक एक करके इन सभी हंटर्स को मार डालती है लेकिन इन हंटर्स का ट्रेनर भी जिंदा होता है और वो क्रिश्टल पर डैक कर देता है और उन दोनों की काफी फाइट होती है और क्रिश्टल उस ट्रेनर को भी मारने में कामि आप हो जाती है तब रेडियो के थ्रू आथीना की आवाई आती है और डॉन को मारा या नहीं यह पास सुनकर कर्षिचल यूंगा दिये वगए उससे भी मार डालती है उसके बाद कर्षिचल इस ट्रेंगर के पास जाती है वोस से हंटर्स की बोस अथीना की लुकिसन पूच यहीं बार हमें पता चालता है कि आखिर वह सब लोग हंटर्स क्यों बने और उन्हों ने यह सब कुछ क्यों किया तो चेट देखी ती इसमें सभी लोग बाते कर रहे थे लोगों को मानने की हो सारी बातें जूर ती यानिवी जोक दी पर जब यह चैट लिए हो गई तो उसक तो इन लोगों ने हंट को सिर्फ एक मजाक के तौर पर लिया था यह नहीं उनके साथ एतना भुरा हुआ तब उन्हें ट्रैप किया अब प्रेजंट में जब क्रिष्टल अथीना की लोकेशन पर पहुंसती है तो वो देखती है कि अधीना खाना बना रही है अब यह दोनों आपस में बाते करने लगती हैं अधीना क्रिष्टल से कहती है कि मुझे उसके वारे में सब कुछ पता है और वो उसकी अधीना का मजाग भी बनाती है लेकिन क्रिष्टल की तलास करना यह वो मैं नहीं हूं बलकि तुम ने गलत क्रिष्टल को फसाय इसमें इसके साथ इन नों की बीच फाइट होती है और वो दोन घैं से कि जाती हैं वह दोबारा किस्टल जाती है और उसके कपड़े पहनती है और उसके डौग को लेकर वहाँ से जाने लगती है बाहर की और उसे इतिना का प्राइबिट जेड दिखता है इसके बाद वह पाइलेट और होस्तिस को बंदू कि नौक पर टेक ओफ और उसकी खातिर करने के लिए बोल गया और यहीं पर यह मूवी खत्म हो जाती है तो दोस्तों अगर आपको यह मूवी की एकस्प्लेनेशन पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरू कर देना वागे मैं विलूँगा आपसे नहीं वीडियो में टिल देन टेक के I love you bye bye